हे गाइस नमस्ते वेलकम टू माई चैनल सोनुक्रिप्टो मीमीफाइगा एड्रॉप बहुत सारे एक्षेंज के अंदर लिस्टिंग होने जा रहा है बट यहाँ पे जब ऑन चेंग करोगे वालेट के अंदर तो उसके अंदर फीस लगेगी या फिर गैस फीस नहीं लगेग क्योंकि अभी चल रहा है गाइस बुल मार्केट तो यहाँ पे बहुत सारे युजर के कन्फुजन भी है और थर्ड तिंग यहाँ पे आपकी अलोकेशन बढ़ा दी गई है इनके साइट से कहना है बट इनर यल क्या है कम्प्लीट डिटेल हम इस वीडियो के अंदर जानने अफिशली तो first guys यहाँ पे Mimify Adrop की लिस्टिंग की बात करें तो यहाँ पे guys लिस्टिंग होने वाले यह बहुत सारे टॉप टायर एक्षेंड के अंदर Binance के अंदर list नहीं होने वाला initially अभी listing का time क्या है, date क्या है वो आपको पहले share कर देता हूँ जैसे सब exchange के अंदर November 22 को यह listing होगा और यहाँ पे कितने बज़े होगा 1 PM UTC को UTC को आप IST में convert करोगे तो 6.30 बज़े evening को यह list होने वाला है Indian timing के हिसाब से Second इन्हों ने एक और new update प्रवाइड किये जैसे कि changes in allocation कुछ users के लिए यहाँ पे allocation बढ़ा दी गई है आप जाके check out कर सकते हो यह सब के लिए नहीं है, कुछ users के लिए हैं Third thing guys, यहाँ पे आपकी allocation आप check out करोगे आपकी allocation ज़ादा कम हुई रहेगी ठीक है, बट यहाँ पे main यह है कि जो यहाँ पे off-chain claiming थी direct exchange के अंदर जो होता OKX exchange, तो वो अभी यहाँ पे complete हो जुका है अभी OKX exchange के अंदर आप withdrawal नहीं ले सकते direct तो guys, अभी mainly mimify की जो on-chain claiming होने वाली है, जो OKX web3 wallet के अंदर होने वाली है उसके regarding भी अभी latest update आ जुकी है update के अंदर जो पताऊंगा, वो important है ध्यान से सुनना ठीक है तो first of all, आपका OKX web3 wallet यहाँ से connect होना चाहिए, ठीक है तो अभी इस update के अंदर क्या mention किया है, वो जानो, यहाँ पे कब आप claim कर पाऊगे, claim के बारे में यहाँ पे clearly mention किया है कि listing से एक गंटा पहले ठीक है, listing कब होने वाली आपको सब को पता है, 6.30 PM IST Indian Time के इसाब से कब होने वाली है, 22 November को तो उससे एक गंटा पहले, means 5.30 PM IST Indian Time के इसाब से, तब आप जाके अपना Mimify का add drop OKX Web3 Wallet के अंदर claim कर पाऊगे अभी main question यह आता है कि वहाँ पे हमको fees वगरा कुछ लगेगी या, तो उसके regarding भी यहाँ पे कुछ जो mention किया हुआ है जैसे कि यहाँ पे जो on chain claiming रहती है, mostly सब जगे fees लगती है, particular network की, जैसे sui network के अंदर claiming है, तो वहाँ पे sui token की fees लगनी चाहिए, बट यहाँ पे इन्होंने क्या बताया है कि आपको fees नहीं लगेगी, क्योंकि जो fees रहेगी ना, gas fees वो cover करने वाले हैं Mimify वाले, ठीक है तो यहाँ पे आपकी fees नहीं लगेगी, Mimify वाले खुद cover करेंगे, या फिर आपके Mimify allocation में से कुछ fees काट लेंगे, ठीक है SN fees, कुछ Mimify token को तो अभी आप ऐसा मत सोचना कि आपको direct वाहाँ पे OKSweb3 wallet के नदर direct token भीज दिये जाएंगे ऐसा नहीं है, ठीक है listing से एक गंटे पहले, आपको यहाँ पे आना है, यहाँ पे आपको tap कर देना है, tap करने के बाद OKSweb3 wallet को connect करना है, फिर यहाँ पे आपको claim कर लेना है ठीक है, जब claim कर लोगे आपके token यहाँ पे Mimify के show हो जाएंगे, जो crypto section है इसके अंदर ही, sui network क्याँ पे रहेगा, उसके अंदर आपको show हो जाएंगे उसको आपको क्या करना है, particular exchange के अंदर withdraw ले लेना है जिसके तो वहाँ पे आप easily sell कर पाऊगे आप चाहें तो यहाँ पे wallet के अंदर भी sell कर सकते हो, बट wallet के अंदर अलग से sui token की fees लगेगी जब आप sell करने जाओगे means swap करने जाओगे ठीक है, तो इसलिए उसको क्या करना है, आपको particular exchange के अंदर withdraw लेना है, जैसे bit, cut, buy bit, बहुत सारे exchange के अंदर listing होने वाला है, उसके अलावा यहाँ पे हैं के आप देख सकते हो ecosystem activity करके दिया हुआ है अगर आपने mimify के अंदर NFT या फिर इनका testnet वगरा किया है तो simple यहाँ पे आपको click कर देना है और जो wallet है, उसको OKX Web3 wallet के अंदर आपको import कर लेना है, secret key phrase use करके और simple connect करके आपकी allocation आपको check out कर लेनी है, तो आपको अगर extra allocation मिली रहेगी, आपने testnet या फिर NFT वगर hold की थी उसके तुरू, तो आपको ये वाले section के अंदर या आप जो 0 नजर आ रहा है उसके बदले आपको नजर आ जाएगा, आपके mimify extra tokens जो जादा मिले हैं, जो bot use किया है उससे जादा वहाँ पे मिले हैं, और उसके साथ यहाँ पे आप mimify की pre market के अंदर price check out करोगे 0.012 चल रही है और listing के टाइम पे इससे कम रहेगी ठीक है, let's price रहेगी उसके बाद, यहाँ पे selling pressure रहेगा, क्योंकि यहाँ पे 85% यहाँ पे 90% user को बाढ़ दिया गया है तो यहाँ पे selling pressure रहेगा और initially यहाँ पे price dump करेगी तो make sure करो, आपको hold नहीं रखना है आपको instant पहले करना है sell ठीक है, आपको instant करना sell, पहला तो यह reason हो गया second क्यों sell करना है, वो भी reason आपको बता रहा हूँ इनकी कोई तगड़ी वगरा funding नहीं हुई है, न VCs वगरा backers वगरा अच्छे खासे नहीं है ठीक है, इनके पास, first of all पैसे भी नहीं है, इसलिए आप game boot open करते ही, यहाँ पर अभी फिलाल में आपको हर टाइम, अलग-अलग पैसे लेने के तरीका आ रहे है यहाँ पर यूजर से पैसे ले रहे है ना कि देने जा रहे हैं जादा ठीक है, तो आप सोच सकते हो, इनके पास इतनी कुछ खास funding वगरा नहीं है इसलिए, और VC वगरा इतनी backing अच्छी नहीं है, इसलिए initial आप sell करो profit book करो और selling pressure तगड़ा रहने वाला है, इसलिए initially जितना profit होता है, जो price अच्छी कासे मिलती है उसमें sell करो, उसके बाद आपको अगर holdी रखना है तो जैसे X empire में हुआ था, initially price pump हुई थी, फिर नीचे की बहुत 50% से भी नीचे जादा गई थी तो जब नीचे आ जाएगा selling pressure over हो जाएगा तब जाके आप फिर से buy कर सकते हो आपको अगर लग रहा है कि bull market में उपर जाएगा mimify, तो तब जाके आप buy कर सकते हो और hold रख सकते हो, ठीक है बट initially profit book करना मत बुलना और जितने भी links रहेगी सब links आपको हमारे telegram channel के अंदर मिल जाएगी जैसे कि okx web3 wallet को download करने की, या फिर इसके apk की, जितनी भी आपको link चाहिए हमारे telegram channel के अंदर मिल जाएगी इसलिए make sure करना हमारे telegram channel join करना, तो बस guys यही थी important update जो आपके साथ share कर देती share की, मिलते हैं अगले वीडियो में